Hello friends, welcome back to my channel. आज हम लेके आए हैं बच्चों के लंच बॉक्स के लिए आलू से बना हुआ बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जो कि कम चीज़ों में बन जाएगा और बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो अगर आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ऑल पर, ताकि हर न्यू वीडियो की अपडेट्स आपको समय पे मिल जाएं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। इस तरीके का aloo snacks बनाने के लिए यहाँ पे हमने दो से तीन बड़े साइज़ के आलूओं को कद्दूकस करके ले लिया है। तो इसको मैं एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। अब हम इसमें मिलाएंगे कुछ बेसिक मसाले जो हर किचन में मिल जाते हैं बहुत ही आसानी से। आधा छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डाल रहे हैं। आधा छोटी चम्मच इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर। आधा छोटी चम्मच कुटी हुई अदरक डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच चाट मसाला या आमचूर पाउडर डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच या स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्च चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं या फिर चाहे तो छोटी सी मिर्च काट कर डाल दें या फिर चिली फ्लेक्स यूज करें। साथ में यहाँ पे एक बड़े चम्मच हमने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर डाल दिया है। कॉर्नफ्लोर नहीं है आपके पास तो अरारोट डाल सकते हैं या फिर आप इसमें मैदा का भी यूज कर सकते हैं। तो बस इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आप इस नाश्ते को बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो मैदे की जगह आप इसमें गेहूं का आटा भी मिला सकते हैं। तो ये देखिए डो हमारा बनकर हो गया है बिल्कुल तैयार। अब इसको हम साइड में रखेंगे। गैस पे यहाँ पे हमें कोई कढ़ाई या पैन रख लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक छोटी कढ़ाई यूज किया है। एक चम्मच तेल डाल देंगे और फिर ये जो हमने मिश्रण आलू का बना कर रखा था इसको हम इस तरीके से रख देंगे। बीच में रखने के बाद किसी चम्मच या स्पैचुला की हेल्प से हमें इसे स्प्रेड कर लेना है, यानी कि चारों तरफ अच्छे से फैला लेना है। तो मैं यहाँ कढ़ाई में बना रही हूँ तो इसलिए मैंने यहाँ पे गोलाई में फैला दिया है। तो ये बहुत ही आराम से स्प्रेड हो जाते हैं क्योंकि नीचे हमने थोड़ा सा ऑयल लगाया हुआ है। यहाँ पे गैस ऑन करेंगे और गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पर रखेंगे। आलू हमारी पहले से पकी हुई है, इसमें थोड़े से बेसिक मसाले जो डले हैं वही पकने हैं। तो एक चम्मच तेल में ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए नाश्ता हमारा बढ़िया से पक रहा है। जब एक साइड थोड़ा सा पक जाएगा तब हम इसे टर्न करेंगे। दो मिनट के लिए हमने इसको लो फ्लेम पर ढक दिया था। अभी ये नीचे से काफ़ी बढ़िया सिक गया है तो हमें एक प्लेट रखते हुए इसे पलट लेना है। ये देखिए नीचे से कलर इसका काफ़ी बढ़िया आ गया है। वापस से उसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल दोबारा डाल देंगे और ये नाश्ता हमने दूसरे साइड से पलट कर डाल दिया है।
दूसरी साइड भी हमें इसे दो मिनट पका लेना है। तो बस लो मीडियम फ्लेम पर दूसरी साइड भी हमने दो मिनट पका लिया है और ये देखिए, ये कढ़ाई भी अच्छे से छोड़ दिया है। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब आप चाहें तो इसे अपने मन चाहे शेप में कट कर लें और सॉस या फिर चटनी के साथ सर्व करें। आप इस नाश्ते को बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो ये रही हमारी आज की रेसिपी। उम्मीद करते हैं आप सभी को ज़रूर पसंद आई होगी।